हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम BA 2nd sem की first story Pigeons at Daybreak उसके टेक्स्ट को रीड करेंगे। पहले इसी के टेक्स्ट से दो वीडियो बनाई जा चुकी हैं, तो आप पहले वाले पार्ट देखकर ही इस वीडियो को देख लें। There was no soothing him now, ये लाइन यहाँ से शुरू होती है जब मिस्टर बसु को ये पता चलता है कि आज रात लाइट नहीं आएगी और उसको अस्थमा का दौरा पड़ जाता है। वह घबराहट, अ, फील करता है और उसको सांस लेने में कठिनाई होती है। मिसिज बसु अपने पति मिस्टर बसु के लिए इन्हेलर लेकर आती है और उसे सांस लेने में सहायता प्रदान करती है। जब वह इन्हेलर की सहायता से सांस ले रहा था तब उसने कहा कि आप चिंता मत करो, हम मैनेज कर लेंगे। तो मिस्टर बसु ने कहा आप मैनेज कर लोगे, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, बट I मेरे बस की बात नहीं है इतनी गर्मी में सोना, बिना इलेक्ट्रिक फ़ैन के सोना। तो मिस्टर बसु को अपनी चिंता थी कि आज की रात कैसे, अ, नींद आएगी बिना बिजली के, यानी कि पॉसिबल नहीं था इतनी गर्मी में बिना, बिना बिजली के पंखे के सोना। तो उसके बाद का ये सीन है। There was no soothing him now. Mrs Basu कहती है कि अब इसको कोई भी चीज़ सहायता नहीं देने वाली है। She knew how rapidly he would advance from imagined breathlessness into the first frightening stage of full blown attack of asthma. She knew, वह जानती थी, how rapidly कितनी तेज गति से, he would advance वह बढ़ जाएगा, फ्रॉम इमेजिन्ड ब्रेथलेसनेस एक काल्पनिक, काल्पनिक, अ, कह लो आप स्थिति, एक काल्पनिक स्थिति जिसमें सांस लेना मुश्किल हो, ब्रेथलेसनेस सांस का टूट जाना, कि स्टार्टिंग में लगता है कि इसको बस सांस लेने में हल्की सी दिक्कत है, इस स्थिति से कहाँ तक चला जाएगा ये, into the first frightening stage of a full blown attack of asthma. Asthma का एक पूर्ण रूप से जो हालत ख़राब होती है वो दौरा पड़ता है उस स्थिति तक, एक डरावनी अस्थमा के एक डरावनी स्थिति तक यह कब पहुँच जाएगा ये वह भली भांति जानती थी। दोबारा फिर समझिए इस लाइन को। She knew how rapidly he would advance from imagined breathlessness into the first frightening stage of a full-blown attack of asthma. वह जानती थी कि उसका पति हल्की सी सांस की रुकावट की स्थिति से किस तरह से अस्थमा के फुल दौरे तक, अस्थमा के फुल दौरे तक यानी कि बिगड़ी हुई स्थिति तक पहुंच जाएगा। कहने का मतलब स्टार्टिंग में ये लगेगा सिर्फ इसको सांस लेने में दिक्कत है, लेकिन बहुत जल्दी ही कम समय में ही इसको अस्थमा का दौरा पड़ जाएगा। ये बात मिसिज बसु भली भांति जानती थी कि कितनी तेज़ गति से ये हल्की सी समस्या से बहुत गंभीर समस्या तक बढ़ जाएगा।
His chest was already heaving. Mister Basu की जो छाती थी वो अंदर बाहर हो रही थी, फूल रही थी। He imagined there was no oxygen left for him to breathe. वह ऐसी कल्पना कर रहा था कि जैसे कि वातावरण में ऑक्सीजन है ही नहीं जिससे वो सांस ले सके। ही इमेजिन्ड, उसने कल्पना की, there was no oxygen left for him, कि वातावरण में उसके लिए कोई ऑक्सीजन बची ही नहीं है, टू ब्रीद, सांस लेने के लिए। That his lungs had collapsed and could not take in any air. और उसे ऐसा महसूस हो रहा था, वह कल्पना कर रहा था कि उसके जो फेफड़े हैं वो नष्ट हो चुके हैं, वो ऑक्सीजन को अंदर नहीं ले रहे हैं। His lungs had collapsed, उसके फेफड़े नष्ट हो चुके हैं, and could not take in any air, वो अपने अंदर कोई भी ऑक्सीजन या किसी प्रकार की हवा नहीं ले रहे हैं। He stared up at the strings of washing. यहाँ पर वॉशिंग का मतलब है गीले कपड़े जो तार पर सुखाए जाते हैं। स्ट्रिंग का मतलब वो तार जिस पर कपड़े सुखाए जाते हैं, या ये कह लो गीले कपड़ों की line, strings of washing. He stared up at the strings of washing that hung from end to end of the balcony. Balcony में जो एक सिरे से दूसरे सिरे तक कपड़े सूख रहे थे तार पर लटके हुए, तो वह उसकी तरफ देखता है। The overflow of furniture that clutter it, जो बालकनी में फर्नीचर भरा पड़ा है, टूटा फूटा या पुराना फर्नीचर जिससे बालकनी भरी पड़ी है, वह उसकी तरफ देखता है। The listless parrot, listless parrot का मतलब बेचैन तोता जो कि पिंजरे में है, इन इट्स केज, वह अपने पिंजरे में है, उसको भी देखता है। यहाँ पर यह भी बात नोट करने की है, listless parrot in its cage, जैसे कि वह तोता है, पिंजरे में है, बेचैन है, आज़ादी चाहता है, मुक्त होना चाहता है पिंजरे से, तो ठीक ऐसे ही आदमी की आत्मा भी इस दुनियादारी में बेचैन है, वह भी अपने परमात्मा से मिलने के लिए बेचैन है। Felt there was no oxygen left in the air, और वह महसूस करता है कि वातावरण में कोई भी ऑक्सीजन नहीं है, उसके लिए कोई ऑक्सीजन नहीं बची है जिससे वह सांस ले सके। Stay out here on the balcony, it is a little cooler than inside, his wife said calmly and left him to go about her work. उसकी पत्नी, his wife said, उसकी पत्नी ने कहा, कामली शांति भरे भाव से, बिल्कुल शांत मन से उसकी पत्नी ने कहा, और left him to go about her work, और ये बात कहकर वो अपने काम करने के लिए पति को छोड़कर चली जाती है। क्या कहा वो, ये डायलॉग है, stay out here on the balcony, आप बैल्कनी पर रुको, यहीं कमरे के अंदर मत आइए, आप बैल्कनी पर यहीं रुको बाहर। It is a little cooler than inside, अंदर की बजाय बालकनी पे थोड़ी सी बाहर ठंड है, अच्छी हवा है, तो इसलिए आप यहीं रुको। It is a little cooler, थोड़ी सी ज़्यादा ठंड है, then inside, अंदर की बजाय। Stay out here on the balcony, आप यहीं बालकनी में रुकिए, अंदर की बजाय यहाँ थोड़ी सी ठंड है। His wife said कामली, उसकी पत्नी ने शांति के भाव के साथ कहा, एंड लेफ्ट हिम, और उसे छोड़कर चली जाती है, to go about her work, अपना कार्य पूरा करने के लिए। बट लेकिन she did it absently, लेकिन उसने वह कार्य जो कार्य करने के लिए गई थी, घरेलू काम, वह कार्य एबसेंट माइंडेडली किया। मतलब कहने का ये है उसका ध्यान उसमें नहीं था, यानी कि ध्यानपूर्वक नहीं किया। उसका ध्यान कहाँ था? पति की तरफ कि उसका पति परेशानी में है, यानी कि उसने सौ परसेंट ध्यान न देते हुए अपने कार्य को पूरा किया। Normally she would have relished bargaining with the fish seller. Normally का मतलब सामान्यतः, अक्सर, प्राय। She would have relished, वह एंजॉय किया करती थी। She would have relished bargaining, मोल भाव करने की बात को एंजॉय किया करती थी। विद the fish seller, मछली बेचने वाले के साथ मोल भाव करती तो उसमें उसे मज़ा आता था। Who comes to the door with the बैकटी, जो एक चपटी टोकरी में मछलियाँ बेचने के लिए इनके दरवाजे पर आया करता था लड़का, तो उसके साथ वह मोल भाव करके इस बात को एंजॉय करती थी। और वो मछलियाँ लेकर आता है। ये दो तीन प्रकार इसमें बताए गए हैं, जैसे कि some whiskered black river fish, नदी में मिलने वाली काली मूछों वाली मछली, and a little squirming hill of pale pink prawns in his flat basket. वह अपनी चपटी टोकरी में <clears throat> गुलाबी रंग की पे सॉरी पेल पिंक, हाँ हल्के गुलाबी रंग की पहाड़ी जैसी जो पा, पानी में हिल डुल रही है, पानी में तड़फ रही है, हिल डुल रही है, चंचल है वो मछली, तो जो हल्के पीले रंग की पहाड़ी जैसी हिलती हुई जो नज़र आती है पानी में, वो मछलियाँ। वैसे यहाँ पर एक वर्ड आया है प्रॉन्स। प्रॉन्स का मतलब होता है झींगा मछली, जो पानी में हिलती हुई जैसे कि छोटे छोटे कंकर या पत्थर या पहाड़ी के जैसी उसकी आकृति होती होगी, तो वो जैसे कि पा, पानी में वो पहाड़ी सी हिलती हुई नज़र आती है, इस प्रकार की मछलियाँ वो अपनी चपटी टोकरी में लेकर आता था। तो उसके साथ वह मोल भाव करने में एंजॉय करती थी। ये उसका सामान्य, नॉर्मली सामान्य व्यवहार था। बट टुडे, लेकिन आज, she had sorry she made her purchases and paid him off rather quickly. उसने अपनी खरीदारी की और बहुत तेज़ गति से उसका भुगतान किया, यानी कि बिना टाइम वेस्ट किए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वो अपने पति के लिए चिंतित है और इसलिए वह अपने पति के पास जल्दी से जल्दी जाना चाहती है। She was in a hurry to return to the balcony, क्योंकि वह बालकनी पर जल्दी से जल्दी आना चाहती थी ताकि वो अपने पति की केयर कर सके। यहाँ पर भी आप देखो इस story में जहाँ पर भी मिसिज बसु का जिक्र आएगा तो बार बार ये दिखाया जाएगा वह अपने पति के लिए चिंतित है, एक लॉयल वाइफ है, अपने पति से प्रेम करती है, उसका सम्मान करती है, उसकी हर हर रेख देख भी करती है। She asked all right, उसने बालकनी में आकर अपने पति से पूछा सब ठीक तो है? ऑल राइट, इसके लास्ट में क्वेश्चन मार्क है, इसका मतलब ये है सब ठीक तो है। ऑल राइट she asked, उसने पूछा सब ठीक तो है। Looking down at her husband sunk into a heap on his chair, जो कि अपनी चेयर में एक She asked looking down at her husband sunk into a heap on his chair, जो कि अपनी चेयर में एक ढेर के रूप में बैठा था, अपने पति से उसकी तरफ देखते हुए अपने पति से पूछा, सब ठीक तो है? Shaking with the effort to suck in air, जो कि सांस लेने की प्रॉब्लम थी उसको, सांस लेने की कोशिश में उसकी बॉडी हिल रही थी, तो उस हिलते हुए पति से, सांस लेते हुए हिल रहा था, उसने अपने पति से पूछा कि सब ठीक तो है? His lips tightened and whitened in silent reply. उसके पति के यानी कि मिस्टर बसु के होंठ थोड़े से टाइट हो जाते हैं और सफ़ेद कलर के हो जाते हैं। इन साइलेंट रिप्लाई, जो प्रत्युत्तर उसने खामोशी से दिया, यानी कि मुंह से इशारा करके उसने अपनी पत्नी के इस प्रश्न का उत्तर दिया कि हम्म सब ठीक है। She sighed and <clears throat> उसने एक आह भरी and went away to sort out spices in the kitchen, और रसोई में मसालों को ठीक ढंग से रखने के लिए वह चली गई। To pour them out of large containers into small containers, बड़े जो बर्तन थे उनमें मसाले ज़्यादा थे, छोटे बर्तनों में जो डेली रूटीन में यूज होते हैं उनमें डालने के लिए। To fill those that were empty, जो चीज़ें ख़त्म हो चुकी थी बर्तन से, बड़े बर्तन से उन छोटे बर्तन में उसे भरने के लिए। Empty those that were full, और जिनमें जो पहले था उसमें से उसको खाली करने के लिए, जो फुल थे उनको खाली करने के लिए, जो भरे हुए थे उनको खाली करने के लिए। Giving everything that came her way, उसके रास्ते में जो भी चीज़ आई, जैसे कि रसोई में वो काम कर रही है तो उसके रास्ते में जो बर्तन आए, जो कंटेनर आए, जो बॉक्सेस आए, उन हर चीज़ को giving everything that come her way a little loving polish with the end of her sari, for it was something she loved to do. वह अपनी साड़ी के पल्लू से उस हर चीज़ को साफ करती हुई निकलती है जो उसके रास्ते में आती है, और ऐसा वो इसलिए करती है क्योंकि ऐसा करने में उसको मज़ा आता है, इस चीज़ से वो प्रेम करती है, रसोई में कार्य करना उसे अच्छा लगता है। It was something she loved to do, यह वह काम था जिससे वो करना पसंद करती है। But she did not stay very long, लेकिन फिर भी वह रसोई में ज़्यादा देर तक रुकी नहीं। But she didn't stay very long, ज़्यादा देर तक वह रसोई में नहीं रुकी। She was worried about her husband, क्योंकि वह अपने पति के लिए चिंतित थी, उसके मन में पति के लिए चिंता थी। Foolish and unreasonable as he seemed to her in his sickness, बीमारी की अवस्था में उसका पति एक मूर्ख और अतार्किक सा प्रतीत हो रहा था, जैसे कि यह, अ, मंदबुद्धि हो। Foolish and unreasonable as he seemed to her in his sickness, अपनी बीमारी के कारण मिस्टर बसु, मिसेज बसु को एक मंदबुद्धि सा नजर आ रहा था। She could not quite leave him to his agony, वह उसे पीड़ाजनक स्थिति में छोड़ना नहीं चाहती थी। She could not quite leave, उसे नहीं छोड़ना चाहती थी या नहीं छोड़ सकती थी, हिम टू his agony, उसकी पीड़ाजनक स्थिति में वह उसे छोड़ना नहीं चाहती थी।
वेदर रियल और इमेजिन, उसकी पीड़ाजनक स्थिति हकीकत की हो या काल्पनिक हो। जैसे कई बार होता है ना, कुछ लोग बीमार कम होते हैं, ड्रामा ज़्यादा करते हैं। ऐसे कुछ बचपन में ज़्यादा एक्टिविटी करते हैं बच्चे। किसी ने अगर ज़रा सा अगर एक थप्पड़ भी मार दिया तो इतना दर्द नहीं होता जितना वो चिल्लाते हैं, यानी कि वो इमेजिन्ड है, हकीकत में इतना दर्द नहीं है, वो काल्पनिक है जो शो ऑफ करना चाहता है वो। इसलिए यहाँ पर ये वर्ड यूज़ किया वेदर रियल और इमेजिन। मिस्टर बसु रियल में पीड़ाजनक स्थिति में है या बस वो ड्रामा कर रहा है, स्थिति कैसी भी हो, हकीकत की या काल्पनिक की, लेकिन वह अपने पति को पीड़ाजनक स्थिति में छोड़ना नहीं चाहती थी। When the postman brought them a letter from their son in Bhilai, जब पोस्टमैन एक लेटर लेकर आता है जो कि उसके बेटे की तरफ से आया है, जो कि भिलाई में काम करता है। When the postman brought them, जब डाकिया उनके लिए लेकर आया ए लेटर, एक पत्र, फ्रॉम their सन, उनके बेटे की तरफ से, इन भिलाई, जो कि भिलाई में है, भिलाई से उसके बेटे की तरफ से जब उनके लिए पोस्टमैन एक लेटर लेकर आता है, she read out to him the boy's reports on his work in the steel mill. तो उस पत्र को वह अपने पति के लिए पढ़ती है कि उस पत्र में क्या था, उसके बेटे की रिपोर्ट थी किसके बारे में, on his work in the steel mill. Steel mill में वह स्टील के उद्योग में, लोहे के कारखाने में वह कार्यरत है, तो उसके कार्य के बारे में जो रिपोर्ट आई थी लेटर में, वह अपने बेटे की कार्य के बारे में रिपोर्ट जो आई थी वह उसको पढ़कर अपने पति को सुनाती है। The father said nothing, पिता ने रिपोर्ट सुनने के बाद कुछ नहीं कहा, बट सीम्ड कामर, लेकिन वह पहले से ज़्यादा शांत हो गया। And she was able after that, report पढ़ने के बाद जब वह थोड़ा सा शांत हुआ, जब उसे लगा कि हाँ अब इसको सांस आ रहा है, तब she was able to make him eat a little rice and fish jhol, तो वह अपने पति के लिए कुछ चावल और मछली की डिश उसको खिलाने के लिए लेकर आती है। She was able to make him, वह उसे, देखिए यहाँ पर सेंटेंस ही है, she was able to make him eat, वह उसको खिलाती है a little rice and fish jhol, चावल और मछली की कोई डिश बनाकर वह उसे खिलाने में कामयाब रही। वेरी लाइटली प्रिपेयर्ड, जो कि बहुत धीरे धीरे पकाई गई थी। Just as the doctor prescribed, जैसा कि डॉक्टर ने सुझाव दिया था उसी तरीके से वो डिश पकाई गई थी और वह अपने पति को ये डिश खिलाने के योग्य बन जाती है, कहने का मतलब है उसे खिला पाती है। लाई डाउन now, अब आप आराम से लेट जाइए, she said, उसकी पत्नी ने कहा। सकिंग कब कहा, जब वो ये कर रही थी। सकिंग, सक का मतलब होता है चूसना। Sucking at a fish bone as she removed the dishes from the table, पति के खाना खाने के बाद बर्तनों को मेज से उठाते हुए, सकिंग चूसना, एट ए फिश बोन मछली की एक हड्डी को चूसते हुए, जब पति ने खाना खा लिया, बर्तन उठा रही है, जो खाना पति ने छोड़ दिया उसमें से एक मछली का टुकड़ा उसने अपने मुंह में दिया, उस हड्डी को चूसते हुए उसकी पत्नी ने ये कहा, अब आप आराम से लेट जाइए। यहाँ भी ये पता चलता है कि वह खाना भी पति के खाने के बाद ही खाती है, जो वह छोड़ देता है वह उसको भी स्वयं खा लेती है।
एक ऊपर लाइन आई थी कि बेटे की तरफ से भिलाई से रिपोर्ट आई है। यहाँ भी ये सोचने की बात है, इनका एक ही बेटा है जिसका इस कहानी में जिक्र है, वो भी इनके पास नहीं रहता। अगर इसको हम स्टोरी को ध्यान से देखें, समाज के बारे में पता चलता है इस मॉडर्न लाइफ में फैमिली मेम्बर भी एक साथ नहीं रहते, पति पत्नी साथ हैं, एक बेटा है वो भी इनसे दूर रहता है। उसकी रिपोर्ट के बारे में सुनकर भी पिता ने कोई रिएक्शन नहीं किया, यानी कि रिश्ते कहीं ना कहीं कमज़ोर हुए हैं। इस मॉडर्नाइजेशन की आड़ में आप कह सकते हो रिश्ते कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़े हैं। It is too hot out on the balcony, balcony में ज़्यादा गर्मी है। टेक सम रेस्ट, आप कुछ आराम कर लो। जब ये कहा टेक सम रेस्ट, आप कुछ आराम कर लो, आराम शब्द जब उसने सुना तो वह गुस्से में बोलता है, ही स्नैप्ड एट हर, वह उसके ऊपर गुस्से में चिल्लाता है, रेस्ट, आराम, आराम कैसे कर लूँ इतनी गर्मी में। But shuffled off into the bedroom, लेकिन वह लड़खड़ाता हुआ बेडरूम में चला जाता है। Allowed her to make up his bed with all the pillows and bolsters that kept him in an almost sitting position on the flat wooden bed. Flat wooden bed होता है लकड़ी से बना बेड। जैसे कि एक तो हम वर्ड यूज़ करते हैं खाट, चारपाई, ये फ्लैट नहीं होती, ये बीच में से थोड़ी सी नीची होती है, किनारों से थोड़ी सी ऊंची रह जाती है, यानी कि इसमें एक झुकाव है। और जैसे हम एक वर्ड यूज़ करते हैं गाँवों में तकत, जो कि लकड़ी से बना होता है, उसमें रस्सियों से उसकी बुनाई नहीं की होती, यानी कि खाट नहीं होती, वो फ्लैट होता है, उसमें कोई लचक नहीं होती। तो यहाँ पर जो ये वर्ड आया ना, bed with all the pillows and bolsters that kept him in an almost sitting position on the flat wooden bed, flat wooden bed तख्त ही है। पिलोज एंड बोलस्टर्स, पिलोज तो हो तकिया जो सिंपली चकोर होता है, जिसकी मोटाई भी कम होती है। बोल्स्टर होता है, ये भी आप तकिया कह सकते हो, लेकिन इसकी आकृति स्पेशल है। अक्सर आपने देखा होगा फिल्म के किसी सीन में गोल तकिए होते हैं, राउंड शेप के, दोनों तरफ से उनका मुंह बंधा हुआ होता है और वो गोल होते हैं, तो आप गोल तकिया कह सकते हो। पिलोज एंड बोल्स्टर्स, तकिया और गोल तकिए या गद्दी आप कह सकते हो। एंड अलाउड हर, वह अपनी पत्नी को मौका देता है, to make up his bed, के वह उसको बिस्तर को ठीक कर दे, यानी कि देखिए वो तख्त पर बैठा है, ठीक है, पत्नी एक सिरे से बिस्तर को ठीक कर रही है, वह दूसरे तरफ, दूसरे सिरे की तरफ मूव कर जाता है। जब वह दूसरे सिरे से बिस्तर ठीक करती है, तकिए को ठीक करती है, तो वह उसकी अपोजिट साइड मूव कर जाता है। कहने का मतलब वह उसे मौका देता है, उसकी हेल्प करता है कि उसके बिस्तर को ठीक करते है। इसका मतलब ये है यहाँ पर allowed her to make up his bed with all the pillows and bolster, सभी तकियों को या उसके बिस्तर को ठीक करने के लिए अपनी पत्नी को मौका देता है। और ये जो तकिए हैं ना, ये क्यों लगाए गए हैं, दैट केप्ट हिम, जो कि उसको रखते हैं, in an almost sitting position, लगभग बैठे हुए की स्थिति में, on the flat wooden bed, उसके तख्त के ऊपर उसको तकियों के सहारे ऐसी पोजीशन दी जाती है जैसे कि वह बैठा हो, यानी कि पूर्ण रूप से सीधा लेटा हुआ न हो।
He shifted and groaned as he heaved heaped up a bolster here, flattened a cushion there. जब उसकी पत्नी तकियों को सेट कर रही थी, एडजस्ट कर रही थी, ठीक कर रही थी, सही पोजीशन में लगा रही थी, तो वह उकसता है ऊपर की ओर, यानी कि ऊपर की ओर उठता है और दर्द में रोता है, चिल्लाता है। कब? जब she heaped up a bolster here and flattened a cushion there, जब वह उसकी पत्नी एक तकिए को या एक गद्दी को एक सिरे से दूसरे सिरे तक सेट कर रही है, तब वह ऊपर उठता है तकियों को ठीक करने के लिए और दर्द में रोता है। And said he could he could not possibly sleep, और उसने कहा कि वह तो कभी सोता ही नहीं है, रात को उसको ठीक से नींद नहीं आती। But she thought he did, लेकिन उसकी पत्नी को ये लगा था कि यह हर रात को आराम से सोता है। फॉर क्योंकि she kept an eye on him while she leafed through a heap of film and women's magazines on her side of the bed. Mister Basu ने कहा वह रात को ठीक ढंग से सो नहीं पाता, लेकिन मिसिज बसु को ये लगा ये हर दिन यानी कि हर रात को ये आराम से सो जाता है। ऐसा क्यों लगा मिसिज बसु को? क्योंकि रात को वह एक नज़र अपने पति पर रखती है कि वह सो रहा है या जाग रहा है, और वो क्या देखती है, क्या करती हुई नज़र रखती है, वाइल जबकि she leafed through a heap of film. Film का मतलब यहाँ पर है न्यूज़पेपर, मैगजीन के page. She leafed through a heap of film and women's magazine, औरतों वाली मैगजीनें, on her side of the bed. Bed के जिस हिस्से में मिसिज बसु लेटती है, सोती है, उस हिस्से में कुछ न्यूज़पेपर, मैगजीन, औरतों वाली मैगजीन पड़ी है। वह रात को उनके पेज पलटती हुई ध्यान रखती है अपने पति की तरफ और ये देखती है कि वह सो रहा है या नहीं। And thought his eyes were closed genuinely in sleep, और वह देखती थी या फिर वह सोचती थी कि उसके पति मिस्टर बसु की आंखें असली नींद में, न कि सिर्फ ये कि आंखें बंद हो सोया नहीं आदमी, बल्कि असल की नींद में यानी कि वह सो रहा है, आंखें बंद हुआ करती थी। And that his breathing was almost as regular as the slow circling of the electric fan above them, और उसकी सांसें बिल्कुल सामान्य चल रही होती रात को। कैसे सामान्य? रूटीन में, जैसे कि इलेक्ट्रिक फैन हर चक्कर में टिक टिक की आवाज़ करता है, ठीक उसी गति में तो उसकी सांसें चल रही होती। As regular as the slow circling of the electric fan above them, जैसे कि वो धीरे धीरे जो चक्कर लगा रहा है बिजली का पंखा, अबव देम उनके ऊपर यानी कि छत में जो बिजली का पंखा लगा है, वह सेम गति में, मतलब उसकी स्पीड कम या ज़्यादा नहीं होती, रेगुलर बिल्कुल नियमित रूप से वो उसी गति में चक्कर लगाता रहता है बिना किसी रुकावट के। तो ठीक इसके पति की सांसें भी एक सामान्य गति पर चल रही होती, उसकी आंखें नींद में बंद हुआ करती थी। तो इसलिए इसको लगा ये मेरा पति झूठ बोल रहा है कि मैं रात को सोता नहीं हूँ, बल्कि उसको ये लगा ये आराम से सो जाया करता है।
The fan needed oiling, उनके पंखे को तेल की ज़रूरत थी, यानी कि ग्रीस की ज़रूरत थी, वो आवाज़ करता था। It made a disturbing clicking sound with every revolution. Revolution का मतलब होता है चक्कर। जब वह पंखा घूमता है तो हर चक्कर में वह एक आवाज़ करता है, क्लिकिंग की, टिक टिक की आवाज़ करता है। डिस्टर्बिंग कह सकते हो आप, शोर मचाने वाला, वह एक शोर करता है, आवाज़ करता है। बट who was there, लेकिन इनके घर में कौन था? To climb up to it, जो पंखे तक ऊपर चढ़ सके, and do the oiling and cleaning, और जो पंखे को साफ कर सके और उसमें ग्रीस लगा सके। Not so easy to get these things, इन कामों को करना इतना आसान नहीं था। When one husband is old and ill, जिसका पति या फिर किसी का पति बूढ़ा हो और बीमार हो तो घर में ये काम कौन करे, इस काम को करना इतना आसान नहीं था। She thought, यह बात मिसिस बसु ने सोची। She yawned, वह एक जमाई लेती है। She rolled over, और वह लुढ़क जाती है, यानी कि बेड पर लेट जाती है। When she brought him his afternoon tea, दोपहर बाद की जब वह अपने पति के लिए चाय लेकर आती है, she asked, तो वह अपने पति से पूछती है, हैड ए गुड स्लीप, क्या आपको एक अच्छी नींद आई? विच एनॉयड हिम, जब पत्नी ने ये बात पूछी तो पति को गुस्सा आ जाता है, तो और बदले में जवाब दिया, ही स्नैप्ड, वह उसके ऊपर चिल्लाया, नेवर स्लेप्ट एट ऑल, मैं तो सोया ही नहीं। यहाँ पर एक बात और देखिए, जितनी बार भी मिसिज बसु अपने पति से कुछ पूछती है तो आपको ये लाइन लिखी मिलेगी, आराम से पूछा, शांति के भाव से पूछा, बड़े प्यार से पूछा, सामान्यतः उसने पूछ लिया। और जितनी बार प्रत्युत्तर में मिस्टर बसु बोलता है आपको ये वर्ड मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पर आया है स्नैप्ड एट हर, वह गुस्से में चिल्लाया, उसने गुस्से से जवाब दिया। तो कहीं ना कहीं देखो वो शांति से अपने पति की सेवा कर रही है, जबकि पति हर बार उसके ऊपर गुस्से में चिल्ला रहा है, लेकिन फिर भी दोनों के बीच में प्यार है। लेकिन यहाँ गैप है दोनों के व्यवहार में। पत्नी प्रेम भाव के साथ सेवा में व्यस्त है, इसके बदले में उसे प्यार मिलना चाहिए, बल्कि उल्टा हो रहा है, उसका पति अपनी बीमारी से परेशान होकर उसके बार बार उसके ऊपर चिल्ला रहा है। Never slept at all he snapped, वह गुस्से से चिल्लाया, मैं तो सोया ही नहीं। Taking the cup from her hands, अपने, उसके अपनी पत्नी के हाथ से चाय का कप पकड़ते हुए तेज़ आवाज़ में कहा, मैं सोया ही नहीं। एंड स्पिलिंग सम टी, और वह जब कप पकड़ रहा था तो कप से थोड़ी सी चाय नीचे गिर जाती है। How can one sleep if one can not breathe, he growled, वह बुड़बुड़ाया कि जब एक आदमी सांस ही नहीं ले सकता वह सो कैसे सकता है। How can one sleep, एक आदमी कैसे सो सकता है। If one can not breathe, जब एक आदमी सांस ही नहीं ले पा रहा तो वह सो कैसे सकता है। And she turned away with a little smile at his stubbornness, जो सख्ती से व्यवहार कर रहा है मिस्टर बसु अपनी पत्नी के साथ, तो इस व्यवहार पर वह एक मुस्कुराहट के साथ अपना चेहरा घुमा लेती है। देखो यहाँ भी वह गुस्से में है, लेकिन उसकी पत्नी स्माइल के साथ अपने चेहरे को घुमा लेती है। यहाँ दोनों के बीच में व्यवहार में गैप है बहुत बड़ा, लेकिन एक अच्छी बात यह है दोनों के बीच में एक अच्छा रिश्ता है, प्रेम है, स्नेह है।
बट लेटर that evening, लेकिन ठीक उसी दिन शाम को, ही वॉज जेनुइनली इल, वह गंभीर रूप से बीमार हो गया। चोक्ड, उसकी साँसें रुक गई। In a panic at his inability to breathe, वह सांस लेने के योग्य नहीं था, वह पीड़ाजनक स्थिति में था। As well as at the prospect of a hot night without a fan, और उसको ये बीमारी बढ़ी क्यों? क्योंकि जो संभावना थी किसकी कि आज रात लाइट नहीं आएगी, इस बात की पुष्टि खबर में की गई थी। तो आने वाली जो रात थी, होने वाली जो रात थी, इसमें लाइट नहीं आएगी, तो इस बात को लेकर भी वह पैनिक हो जाता है, पीड़ाजनक स्थिति में पहुँच जाता है। What will I do, मैं क्या करूँगा आज रात को? He kept moaning, वह रोता हुआ बोलता है, बुड़बुड़ाता है कि मैं आज रात को क्या करूँगा। In between violent struggles for air that shook his body and left it limp. What will I do, he kept moaning in between violent struggle. Violent struggle है गंभीर संघर्ष, हिंसात्मक संघर्ष, फॉर एयर हवा के लिए। जब वह सांस लेने के लिए गंभीर संघर्ष कर रहा था, सांस लेने में उसको प्रॉब्लम थी, तो झटके उसकी बॉडी में लगते हैं, सांस लेने के लिए वो जिद्दोजहद करता है, तो जो प्रयास करता है उस प्रयास से, उस संघर्ष में उसकी बॉडी हिल रही है। That shook his body and left it limp, उसकी बॉडी हिल रही है और उसके हाथ पांव जैसे कि काम करना छोड़ गए हों, निश्चल हो गए हों। इस संघर्ष में वह बीच बीच में रोता हुआ बोलता है, what will I do, मैं क्या करूँगा आज रात को, what will I do, आज रात को मैं क्या करूँगा। I will tell you, she suddenly answered, मैं बताऊँगी आपको क्या करना है। वह तेज़ गति से या फिर कह लो यहाँ पर जोर से नहीं है, सडनली का मतलब है अचानक, वह अचानक बीच में एक जवाब देती है, I will tell you, मैं बताती हूँ आपको। And wipe the perspiration from her face in relief, और एक आराम की आह भरते हुए उसने अपने माथे से पसीने को साफ किया। पर्सपायरेशन होता है पसीना, वाइप्ड होता है साफ करना, पोछा लगाना। फ्रॉम हर फेस अपने चेहरे से, इन रिलीफ आराम को महसूस करते हुए, आराम की आह भरते हुए पत्नी ने अपने चेहरे से पसीने को साफ किया और अचानक ही उत्तर दिया, I will tell you, मैं बताती हूँ आपको। I will have your bed taken up on the terrace, मैं आपके बिस्तर को छत पर लगा दूंगी। देखो यहाँ भी पत्नी को कितनी चिंता है, उसको पता है लाइट नहीं आएगी, उसके पति को बीमारी है, सांस लेने में कठिनाई है, लेकिन पत्नी एक सॉल्यूशन निकालती है कि मैं इसका बिस्तर छत पर लगा दूंगी, बाहर खुली हवा है, कमरे में प्रॉब्लम होगी लेकिन बाहर इसको सांस मिल सकता है। I will have your bed taken up on the terrace, मैं आपके बिस्तर को, अ, छत पर ले जाऊंगी, वहाँ बिस्तर लगा दूंगी, आप वहाँ पर सो जाना। I can call Bullu, मैं बुल्लू को बुला लूँगी। फ्रॉम नेक्स्ट डोर, जो अपने इसे आगे वाले मकान में रहता है, टू do it, आपके बिस्तर को ऊपर ले जाने के लिए उसकी हेल्प ले लूँगी, बुल्लू को बुला लूँगी। You can sleep out in the open air tonight, ah आज रात आप बाहर खुली हवा में छत पर सो सकते हो। आह, ये जो ई एच है ना, इसका मतलब है हाँ, मतलब हम जब कोई बात कहकर सामने वाले से हाँ भरवाना चाहते हैं, हरियाणवी में भी हम ये वर्ड यूज़ करते हैं कि आज पानीपत चलेंगे, है ना। ये जो हम है ना बोलते हैं ना, तो इसका यही भाव है हाँ, कि आप बाहर खुली हवा में सो जाना। That will be nice, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। Will not it, क्या नहीं रहेगा, बाहर खुली हवा में सोना आपके लिए अच्छा रहेगा। That will that will do you good, और ये आपके लिए अच्छा भी रहेगा। She brightened both at the thought of a night spent in the open. She brighten, यहाँ पर ब्राइटन का मतलब है चमक होना, लेकिन यहाँ पर है, यहाँ पर खुश होना, खुशी से उसके चेहरे में चमक आती है। शी ब्राइटेंड, वह उत्तेजित होती है, खुश होती है। बोथ एट the thought, दोनों विचारों पर, कौन कौन से विचार, of a night spent in the open. She brightened both at the thought of a night spent in the open air on the terrace, बाहर खुली हवा में छत पर रात बिताएँगे, इस वजह से उसके चेहरे पर खुशी आती है। Just as they had done when they were younger, जब वो जवान हुआ करते थे तब वो छत पर सोया करते थे। And climbing up and down stairs was nothing to them, सीढ़ियों पर चढ़ना और उतरना उनके लिए कोई कठिन कार्य नहीं था। एक तो विचार ये है बाहर खुली हवा में सोने का मौका मिला इसलिए वो खुश है। दूसरा विचार ये है and at the thought of having an excuse to visit the neighbours, और एक बहाना मिल गया पड़ोसियों के घर जाने का, एक खुशी की बात यह है। Having a little chat while getting them to come, और उनके साथ बातचीत करने का भी मौका मिल गया जब वो उनके घर आएँगे। And carry up a sitting bed for them, और एक चारपाई जब छत पर लेकर जाई जाएगी पड़ोसी की हेल्प के द्वारा, तो उस दौरान पड़ोसी से कुछ बात करने का मौका मिल गया। यहाँ से ही पता चलता है कि आज के मॉडर्नाइजेशन के चलते, आधुनिकता के चलते सामाजिक जो रिश्ते हैं वो भी कमज़ोर पड़े हैं। हम काम पड़ने पर ही, ज़रूरत पड़ने पर ही पड़ोसी के घर जाते हैं या वो हमारे घर आते हैं, तब ही हम बात कर पाते हैं। यानी कि सामान्यतः जो वार्तालाप होती थी लेज़र टाइम में दोस्तों के साथ, पड़ोसियों के साथ, रिश्तेदारों के साथ बैठकर सुख और दुख की बातें करना, वो इस आधुनिक लाइफ का हिस्सा नहीं रहे अब। अब तो ज़रूरत पड़ने पर, आवश्यकता पड़ने पर ही हम एक दूसरे से बातें करते हैं। तो जब इसको ये बहाना मिला पड़ोसी के घर जाने का और उस पड़ोसी को इनके घर आने का, और जब वो हेल्प करेगा इनका पड़ोसी आकर चारपाई को ऊपर लेकर जाने में, तो तब इस दौरान उनसे बातें करने का, यानी कि बैठकर बातें करने का भी टाइम नहीं है, बस काम के दौरान ही कुछ हाल चाल पूछने का मौका मिला। इस बात पर भी खुशी होती है मिसेज बसु को। Of course old Basu made a protest, यकीनन मिस्टर बसु ने इस बात का विरोध किया कि मैं ऊपर नहीं जाऊंगा। एंड ए ग्रेट फस, और एक बखेड़ा खड़ा कर दिया कि मैं ऊपर नहीं जाऊंगा। एंड कफ्ट, उसको खांसी होती है। एंड स्पैट, और वह थूकता है। एंड शुक, और गर्दन हिलती है, उसकी पूरी बॉडी हिलती है। एंड सेड, और उसने कहा, he could not possibly move in this condition, कि वह ऐसी हालत में है, बीमारी की ऐसी हालत में है, वह हिलने डुलने के लायक नहीं है, सो वह ऊपर नहीं जा पाएगा, इसलिए वह इस बात का विरोध करता है कि मैं ऊपर नहीं जाऊंगा। और बी मूव्ड बाई एनीवन, और वह ऐसी हालत में है कि वह किसी के और के द्वारा भी ऊपर नहीं ले जाया जा सकता। But She insisted, लेकिन उसकी पत्नी ने जिद पकड़ ली कि ऊपर ही ठीक है, अंदर ज़्यादा गर्मी है। एंड इग्नोरिंग हिम, और अपने पति के विरोध को वह इग्नोर कर देती है। And she went out to make the arrangements, और वह अपने पति के लिए ऊपर बिस्तर के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत थी, यानी कि बिस्तर का प्रबंध करने के लिए वहाँ से चली जाती है। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट पार्ट में जो बाकी का टेक्स्ट है उसे कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। Thank you.